हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? देखिए, आज एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, वो भी बची हुई रोटी से। इतनी टेस्टी मिठाई बनी है कि खाकर तो कोई भी नहीं बता सकते हैं कि रोटी से बनी हुई है। चलिए, मिठाई बनाने के लिए दो रोटी लिए हैं। एक मिक्सर जार लेंगे, रोटी को उसमें पीस लेंगे, एकदम सूजी नियन बारीक पीस लेंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई को गर्म करेंगे, उसमें डेढ़ चम्मच के लगभग घी डालेंगे। जब घी गर्म हो जाएगी तो रोटी जो पीस कर रखे थे उसमें डाल देंगे। आपके पास ज़्यादा रोटी बची हुई है तो ज़्यादा रोटी के बना लें। घी अभी कम ही डाले हैं, बाद में थोड़ा सा घी और डालेंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगेगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ रेसिपी एक बार ज़रूर बना कर खाइएगा। रोटी को चूड़ा को पहले थोड़ा देरी के लिए भूंज लेंगे, उसमें एक चम्मच सूजी मिलाएंगे। ज़्यादा सूजी नहीं मिलाएंगे, बस एक चम्मच मिलाएंगे और साथ में भूंज लेंगे। सूजी डालने से दानेदार मिठाई बनेगी। रोटी को चूरा सुनहरे होने तक भूंजेंगे, इससे ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगी भूंजने से। देखिए कलर चेंज हो गए हैं। अब इसमें चीनी डाल देंगे, ढाई चम्मच के लगभग चीनी डालेंगे। आप अपने हिसाब से चीनी डालें, कितना मीठा खाना पसंद करते हैं। अब उसमें डेढ़ गिलास के लगभग दूध डाल देंगे। दूध हमारी पहले से गर्म थी, इस तरीके से डालकर मिला लेंगे। रोटी की इतनी टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होगी कि आप तो पहले कभी नहीं बनाए होंगे इस तरीके से रोटी की मिठाई। एक बार बनाकर इस तरीके से खिला दिए फ्रेंड तो आपको तारीफ़ करते थकेंगे नहीं और ज़रूर पूछेंगे कि कैसे बनाएं। इतनी टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होगी। दो इलायची लिए हैं, इलायची को चूर कर डाल देंगे फ्लेवर के लिए। थोड़ी सी और घी डालकर इसको भूनेंगे, इससे और टेस्ट बढ़ जाएगी। डेढ़ चम्मच के लगभग और घी डाले हैं। इसमें भूंजने से ही टेस्ट बढ़ेगी। इस तरीके से भूंजते हुए दूध सारे सुखा लेंगे। जो चम्मच में लगा हुआ उसको निकाल लेंगे इस तरीके से। देखिए दूध हमारी सूख गई है, एक डो के जैसा तैयार हो गया है। कढ़ाई को छोड़ने लगा है।
गैस को बंद करेंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद इसको एक मिठाई का शेप देंगे। मिठाई बनाने के लिए इस तरीके से एक कप लिए हैं। इसमें अच्छे तरीके से डिज़ाइन बन जाएगी। और कुछ काजू और बादाम का टुकड़े ले लिए हैं। कप में थोड़ा सा घी लगाएँगे तो मिठाई आसानी से निकल जाएगी। और काजू और बादाम का टुकड़े थोड़ा सा फैला देंगे नीचे। देखने में बहुत ही खूबसूरत मिठाई बनकर तैयार होगी। और खाने में टेस्टी है ही। एक एक चम्मच के लगभग सभी में डाल देंगे। जितना बड़ा मिठाई बनानी हो, उसी हिसाब से डालकर इस तरीके से दबाते हुए शेप दे देंगे। इसको प्लेट में भी सजा सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत आसानी से सेट हो जाएगी और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगी। इस तरीके से दबाते हुए जमा लें। सारे कप में इसी तरीके से मिठाई को सेट कर लिए हैं और ठंडा होने के बाद इसको निकाल लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दें, फिर बहुत आसानी से निकल जाएगी। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी फ्रेंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ तक हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड। एक बार ज़रूर बनाकर खाइएगा। देखिए देखने में ही कितना खूबसूरत लग रहा है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगी थी। देखिए आपको कैमरा जूम करके दिखा रही हूँ कितना बढ़िया मिठाई बनकर तैयार हुई है। चलिए खाकर भी बताते हैं तोड़कर कि कितना परफेक्ट मिठाई बनकर तैयार हुई है। एक बार ज़रूर बनाकर खाएँ। बहुत ही टेस्टी बनी है।